आज के व्याख्यान उपन्यास काल का उत्कर्ष गोदान की कथा वस्तु की समीक्षा में आप सबका हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन। किसी भी कृति का शीर्षक लेखकीय कलात्मक प्रवृत्ति एवं उसकी अभिरुचि का संवाहक होने के साथ-साथ अपने आप में महत्व रखता है। शीर्षक जितना संक्षिप्त होगा, उपन्यासकार का उद्देश्य उतना ही सफल होता है। बहुत लंबे लंबे शीर्षक पाठकों की जिज्ञासा को शांत नहीं कर पाते। प्रमुख घटना को व्यक्त करने वाला शीर्षक पाठक को अपनी ओर खींचता है। प्रेमचंद के उपन्यास में हम अगर गौर से देखें तो हमें पता चलेगा कि उनके शीर्षक प्राय संक्षिप्त रहते हैं। चरित्र प्रधान अथवा ऐसी रचनाओं में प्रधान चरित्र के नाम पर रचना का शीर्षक रखा जाता है। उदाहरण स्वरूप हम निर्मला उपन्यास को ले सकते हैं, मृगनयनी उपन्यास को ले सकते हैं। इसके अतिरिक्त कई बार पाठकों में रुचि उत्पन्न करने के लिए रचनाकार सीधे सीधे शीर्षक को व्यंजित ना करके लक्षणा का अवलंब लेते हैं। इस तरह के शीर्षकों में हम इलाचंद जोशी के उपन्यास सन्यासी को ले सकते हैं। इस उपन्यास का नायक नंद किशोर है, किंतु उसके चरित्र में लेखक ने चारित्रिक विरोधाभास और अंतर्द्वंद को व्यक्त करने के लिए उपन्यास का व्यंग्यात्मक शीर्षक सन्यासी रखा है।
प्रेमचंद के उपन्यास गोदान के शीर्षक पर अगर हम बात करें तो यह शीर्षक सार्थक है, संक्षिप्त है और कलात्मक है। प्रेमचंद ने इस उपन्यास में कृषक जीवन, उसके परिवार, पारिवारिक विडंबनाओं, संघर्षों, कुंठाओं को होरी और उसके परिवार के अन्य सदस्यों के माध्यम से लिपिबद्ध किया है और यही लेखकीय उद्देश्य भी था। कृषक जो सबको अन्न, दूध, दही इत्यादि देता है, अगर हम उसके परिवार की तरफ देखें तो दो वक्त के अन्न के लिए भी उसे कई बार संघर्ष करना पड़ता है। बीमार होने पर दवा के लिए भी उसके पास पर्याप्त धन नहीं होता। जमींदार, पटवारी, महाजन, पुलिस सभी अपनी अपनी दृष्टि से उसका निरंतर शोषण करते रहते हैं। कृषक जीवन की सबसे बड़ी और सहज आकांक्षा अपने परिवार के लिए गाय खरीदने की, गाय पालने की होती है। होरी भी इसका अपवाद नहीं है। वह अपने बेटे और अपने पोते के लिए एक गाय पालना चाहता है, जिससे उसके घर में दूध दही का अभाव ना हो। वह कहता है, भगवान कहीं गौ से बरखा कर दे और डांडी भी सुभीते से रहे तो एक गाय जरूर लेगा। वो आगे बोलता है, उसकी खूब सेवा करेगा, कुछ नहीं तो चार पांच से दूध होगा, गोबर दूध के लिए तरस तरस कर रह जाता है। इसी उपन्यास में वो आगे बोलते हैं, साल भर भी दूध पी ले तो देखने लायक हो जाए, बछड़े भी अच्छे बैल निकलेंगे, गौ से ही तो द्वार की शोभा है, सबेरे सबेरे गौ के दर्शन हो जाएं तो क्या कहना, ना जाने कब यह साध पूरी होगी, कब वह शुभ दिन आएगा। किसी भी कृषक के लिए, उसके परिवार के लिए गाय पालना एक शुभ का प्रतीक होता है, समृद्धि का प्रतीक होता है और इसलिए थोड़े से भी धनार्जन के उपरांत वह अपने घर द्वार में गाय रखना चाहता है। गाय उसके परिवार को ना केवल समृद्धि देती है, उसके बच्चों का, उसके पोते पोतियों का पालन भी करती है। जीवन पर्यंत होरी अपनी इस छोटी सी लालसा को पूरी करने में लगा देता है, किंतु सफल नहीं हो पाता। अंत में अपनी मृत्यु को निकट आता देखकर उसे लगता है कि हिंदू धर्म के अनुसार जब तक वह गोदान नहीं करेगा, तब तक उसकी मृत्यु सार्थक नहीं होगी। मित्रों, ये विडंबना देखिए उसके जीवन की कि सारी उम्र जो व्यक्ति गौ पालन की इच्छा रखता है, मरणों उपरांत उसे गोदान करना पड़ता है। होरी अवचेतना अवस्था में भी इसी बात को सोचता रहता है और ये बात इतनी उसके मन मस्तिष्क में गहराई से बसी हुई है कि वह धनिया से कहता है, तुम आ गए गोबर, मैंने मंगल के लिए गाय ले ली है। वह खड़ी है, देखो, अपनी मृत्यु पर गाय देने की लालसा ये केवल होरी के मन में ही नहीं है। गाय के लिए होरी निरंतर तड़पता रहा और जब उसकी मृत्यु होती है तो आस पड़ोस के जितने लोग वहाँ पर इकट्ठा हुए थे, वो सब के सब इस बात पर जोर देने लगते हैं कि मृत्यु के बाद गोदान करना तो बहुत जरूरी है। अगर गोदान नहीं हुआ तो होरी को मुक्ति नहीं मिलेगी। ऐसे में धनिया सुतली बेचकर जो 20 आने कमाए होते हैं, उसे मृत पति के हाथों से छुआकर, हाथ जोड़कर दाता दीन को दे देती है। धर्म धर्म के ठेकेदार ये हमारे ऊपर इतना आतंक बनाए रहते हैं कि दाता दीन को भी इस बात के लिए जरा सा भी संकोच का अनुभव नहीं होता कि वह धनिया से बीस रुपए ले रहा है।
प्रेमचंद उपन्यासों में कथा प्रसंगों को अधिकाधिक दो परिच्छेदों तक बढ़ाते हैं और उसके उपरांत दूसरा प्रसंग प्रारंभ कर देते हैं। इससे पाठकों की उत्सुकता प्रारंभ से लेकर अंत तक यथावत बनी रहती है। पहले अनुच्छेद में गोदान उपन्यास के होरी की दरिद्रता, उसके जीवन की विषमता और उसकी गाय लेने की एकमात्र इच्छा के साथ लेखक परिच्छेद का अंत कर देते हैं। होरी कहता है, कैसा शुभ दिन होगा, कैसा शुभ होगा वह दिन जब यह कामधेनु उसके द्वार पर बंधेगी। इसी एकमात्र इच्छा को लेकर होरी अपने जीवन का अंत कर देता है। पाठक की जिज्ञासा निरंतर बनी रहती है। इसके आगे ही परिच्छेद में राय साहब और उनकी मानसिकता के बारे में बताकर उपन्यासकार होरी की चिंता को पाठकों से साझा करने लगते हैं। राय साहब के घर आयोजन है जिसमें होरी को जाना है। खाली हाथ जा नहीं सकता, घर में पैसे का अभाव है, ऐसे में शगुन के पैसे कहाँ से आएँगे। तीसरे अनुच्छेद में पहले प्रश्न को ही उपन्यासकार ने आगे बढ़ाया है, जहाँ गोबर और झुनिया के प्रसंग के माध्यम से होरी की अभिलाषा और गोदान को वह बहुमूल्य वस्तु मिलने की आशा पाठक को पुनः उत्साहित कर देती है। अब हम गोदान उपन्यास की कथा वस्तु पर विस्तार से बात करते हैं। उपन्यास में प्रेमचंद ने होरी और धनिया पात्रों के माध्यम से तत्कालीन सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक परिदृश्य को उभारने का सफल प्रयास किया है।
गाँव के सरल भोले भाले लोग शोषण की चक्की में इस प्रकार से पिस जाते हैं कि उनका सारा का सारा जीवन दरिद्रता, भुखमरी, धर्मांधता में समाप्त हो जाता है। वो अपने या अपने परिवार के लिए कुछ भी जुटा नहीं पाते। उनका जीवन आद्यंत दरिद्रता में, दूसरों की चापलूसी करने में, किसी तरह से दो जून का भोजन एकत्र करने में व्यतीत हो जाता है। विडंबना ये है कि किसान किसानी से पर्याप्त कमा नहीं पाता, किसानी छोड़कर वह मजदूरी करना नहीं चाहता, क्योंकि उसे लगता है कि वो छोटा सा जमीन का टुकड़ा उसके स्वाभिमान की निशानी है, उसकी पगड़ी की लाज है और उससे विमुख होना अर्थात अपनी इज्जत को, अपने स्वाभिमान को अपने से विलग करना है। अवध प्रांत के दो गाँव सेमरी और बेलारी, इनके बीच केवल पाँच मील की दूरी है। होरी बेलारी में रहता है, जबकि सेमरी में राय साहब अमरपाल सिंह रहते हैं। अन्य पात्र मिस्टर खन्ना, डॉक्टर मेहता, मालती, ये सब लखनऊ में निवास करते हैं। धनिया के बार बार मना करने पर भी होरी राय अमरपाल सिंह से मिलने उनके गाँव जब तब सेमरी आता जाता रहता है। इसका कारण ये नहीं है कि उसे अमरपाल सिंह से कोई विशेष लगाव था। इसका केवल ये कारण था कि उसे ऐसा अनुभव होता था कि बार-बार राय साहब से मिलने पर गाँव आदि में उसकी सामाजिक मर्यादा बढ़ जाएगी। लोगों में ऐसा भ्रम उत्पन्न होगा कि यह अमरपाल सिंह का आदमी है। होरी धनिया को समझाता है, वो कहता है, यह इसी मिलते जुलते रहने का प्रसाद है कि अब तक जान बची हुई है। यहाँ जान बचने से क्या मतलब है कि कभी अगर सूद लेने की बात हो, कभी मूल देने की बात हो, कभी कर्ज लेना हो या कभी हमने उनसे कुछ उधारी ली हो तो एक दो दिन की रियायत मिल जाती है। होरी बहुत अच्छे से जानता है कि गांव में रहना है तो राय साहब जैसे अमीर लोगों के पांव दबाने ही होंगे। सेमरी के रास्ते में उसे गांव का ग्वाला विधुर भोला मिलता है, जिसे देखकर होरी के मन में गाय पालने की लालसा पुनः बलवती हो जाती है। होरी भोला को उसकी सगाई कराने का लालच देता है। उसे पता है कि उसके पास गाय है और अगर वो उस विधुर की पुनः शादी करा देगा तो हो सकता है इस लालच में वो अपनी गाय होरी को दे दे। भोला उसे बताता है कि भूसा ना होने के कारण वह अपनी गाय अस्सी रुपए उधार पर होरी को दे सकता है। एक बार तो होरी के मन में लालच आ जाता है, पर पुनः उसे लगता है कि उसे भोला की विवशता का लाभ नहीं उठाना चाहिए और इसलिए वो भोला को गाय के लिए भूसा देने का वचन दे देता है। राय साहब होरी से टैक्स की वसूली करने में सहायता मांगते हैं। तभी एक व्यक्ति उन्हें बताता है कि मजदूर बेगार करने से मना कर रहे हैं। अमरपाल सिंह क्रोध से भरकर हैंटर उठा लेते हैं और उसे सबक सिखाने के लिए चले जाते हैं। यहाँ लेखक ने इस बात को रेखांकित करने का प्रयास किया है कि गांव के जमींदार इत्यादि इतने क्रोधित प्रवृत्ति के थे, इतने अमानवीय थे, इतने असंवेदनशील थे कि वो मजदूरों का शोषण करते रहते थे और यहाँ तक कि अपनी बात मनवाने के लिए उनके साथ मारपीट भी करने से गुरेज नहीं करते थे। कथा के अगले चरण में भोला के आग्रह पर गोबर उसके घर गाय लेने के लिए जाता है, जहां उसकी मुलाकात, उसकी भेंट भोला की विधवा पुत्री झुनिया से होती है।
दोनों के बीच आकर्षण उत्पन्न होता है और दोनों बार-बार मिलने का निश्चय करते हैं। घर में गाय आ जाने से होरी के घर में उत्सव जैसा वातावरण छा जाता है। केवल होरी के दोनों सगे भाई हीरा और शोभा उसकी इस प्रसन्नता में सम्मिलित नहीं होते। होरी को बहुत बुरा लगता है। वो उनसे मिलने भी जाना चाहता है, किंतु धनिया के डर से उसके पैर आगे नहीं बढ़ते। दूसरे प्रसंग में राय साहब के घर उत्सव में धनुष यज्ञ नाटक खेला जाता है। इस नाटक में होरी राजा जनक के माली का अभिनय करता है। उत्सव के लिए उसे पांच रुपए नजराना देना था। इसमें शहर गांव के सभी सम्मानित व्यक्ति आमंत्रित थे, जिनमें पंडित ओंकारनाथ, वकील, professor Mehta, mister Khanna, doctor Malti इत्यादि इस नाटक को देखने के लिए, उत्सव में सम्मिलित होने के लिए एकत्रित होते हैं। राय साहब का जमींदारी प्रथा की निंदा करना उनकी कथनी और करनी के अंतर को यहाँ स्पष्ट करता है। लगान ना चुकाने से होरी को विवश होकर अपनी गाय झिंगुरी सिंह को देने का निर्णय करना पड़ता है, जिससे लगान देने के लिए पैसों की व्यवस्था की जा सके। किंतु उसी रात कोई गाय को विष दे देता है, जिससे उसकी मृत्यु हो जाती है। सारा का सारा शक होरी के भाई हीरा पर जाता है। यहाँ होरी के व्यक्तित्व की उस विशेषता को लेखक ने उद्घाटित किया है, जहां वह मन में इस बात को स्वीकार कर लेता है कि जरूर हीरा ने ही खाने में मेरी गाय को विष दिया होगा, पर प्रत्यक्ष रूप से वह सबके सामने अपने पुत्र गोबर की झूठी कसम खाकर अपने भाई को बचा लेता है।
गाँव के मुखिया आदि हीरा पर जुर्माना लगाते हैं। हीरा पश्चाताप में गाँव छोड़कर दूर कहीं चला जाता है। होरी झिंगुरी सिंह से कर्ज लेकर रिश्वत के पैसे भरता है। गौ हत्या के पाप से बचने के लिए हीरा को घर से बाहर भेजने में मदद करता है। एक बार सर्दी की कड़कती रात में जब होरी अपने खेतों की रखवाली कर रहा था, तब धनिया उसे आकर बताती है कि झुनिया जो उस समय पाँच महीने की गर्भवती थी, उनके घर आई है। होरी गुस्से में भड़क उठता है, बुरा भला कहने लगता है। पर जब धनिया उसे समझाती है कि कुछ भी हो, बेटे और बहू को अब स्वीकार कर लेना चाहिए, होरी उसे अपने घर रखने के लिए तैयार हो जाता है। झुनिया बेटे को जन्म देती है, किंतु समाज द्वारा इसे पाप कर्म घोषित करने के बाद पंचायत होरी पर सौ रुपए नगद और तीस मन अनाज का दंड लगाती है। धनिया को गुस्सा आता है, पर होरी झिंगुरी सिंह के पास अपना मकान गिरवी रखकर अस्सी रुपए लाकर दंड चुकाता है। या सामाजिक व्यवस्था को अगर हम देखें तो जिस परिवार के पास खाने के लिए पर्याप्त धन नहीं है, वहाँ किस प्रकार से सामाजिक अन्याय के कारण उसे दंड मिलता है और उसे चुकाने के लिए उसे निरंतर अपना कुछ ना कुछ गिरवी रखकर पैसे उधार लेने पड़ते हैं।
गोबर अपनी पत्नी झुनिया और बच्चे को अपने माता-पिता के पास सकुशल प्रेम पूर्वक रहता देखकर उन्हें छोड़कर लखनऊ चला जाता है और वहां जाकर वह मिर्जा खुर्शीद के यहाँ पंद्रह रुपए वेतन पर काम करने लगता है। डांड में सारा अनाज देने से इधर होरी की स्थिति खराब से और खराब होती जाती है। प्रेमचंद ने इस प्रकार से अपने इस उपन्यास में होरी जीवन की विडंबनाओं को, संघर्षों को, कुंठाओं को और किस प्रकार से वो आजीवन एक गाय पालने की इच्छा रखता है, इसे बहुत सुंदर सरल शब्दों में लिपिबद्ध किया है। किस प्रकार से उसके व्यक्तित्व का उन्होंने परिचय दिया कि यद्यपि वो चाहता था गाय पालना, पर वो भोला के साथ धोखा नहीं करता, उसे भूसा दे देता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि गोदान उपन्यास होरी जीवन की व्यथा कथा को हमारे सामने उपस्थित करता है। अपने अगले वक्तव्य में हम गोदान उपन्यास की कथा वस्तु को और विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।